हलो हाई कैसे हैं आप सब आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ कई तरह की ये किचिन टिप्स जिसको आप सुनकर के कई तिरह की चीजों को आप अपने हिसाब से कर सकते हैं तो आप लास तक वीडियो में बने रहें जिससे की आपको भी एजानकारी मिलेगी तो चलिए शुरू करते हैं मैं और फिर उसके बाद उसमें लगेंगी जो निवु कर खुर घर पर लाते हैं वह जल्दी खराब हो जाते हैं तोा आपको क्या करना है कि कोई भी तेल जो आप घर पर यूज करते हैं बस उसमें लपेट दीजी और प्लास्टिक के भी खराब नहीं होगा जो आठा गुथा हुआ होता है आप उसे जब रखते हैं लोहे के टिफिन में आप बिल्कुल भी न रखें अगर आप लोहे के टिफिन में रखेंगे तो वो काला पड़ जाएगा इसलिए आप क्या करिए कि यहां पर आप प्लास्टिक कडबा यूज कर सकते हैं हम जो इस पैचुलां जोम पूरी दरते हैं सबजी बनाते हैं वसी चर्ड़ा हमयोस करते हैं तो वो उयले वह में तो उसके लिए आपको क्या करना है एक वो न ले लीजे टोप ले लीजे या फिर आप ले लीजे कड़ाई आप उसमें गरम पानी होने रख दीजे और जो डिश बॉस आप यूज करते हैं जैसे बिमबार है बस वही आप उसमें एक पर डाल दीजे थोड़ा सा नमक डाल कर आप उसे उबाल दीजिए उन सभी को उबाल कर पांच मिनेट आपको अच्छे पानी से दो देना है आप देखेंगे कि आपके सारे साफ हो चुके हैं तो अभी बारिस का सीजन चल रहा है तो सूखी जो मुल्चियां अपलाते हैं वो पीसने में काफी दिक्कत करती है ऐसे पांच मिनेट इस तरह से मिर्ची को गरम कर देना है इससे क्या होखा वो पिसने में आसाल हो जाएगा और दूद में जब हमको मोटी मलाई चाहिए तो आपको क्या करना है जब आप फिरिज में दूद रख रहे हैं जैसे आप दूद को वालेंगे फिर आप ठंडा करके फ जार में और किसी लोहे के बर्तन में यह डबे में रख देते हैं तो जल्दी ही काला पढ़ना शुरू हो जाता है तो आपको क्या करना है उसको भी आपको प्लास्टिक के डबे में रखकर आप फ्रीज में स्टोर करके रखिएगा वो कम से कम 15-20 दिन आपका काला नहीं करके एक टोप में नमक डालिए और जो बाकी बचा हुआ उसको आप फ्रीज में स्टोर करके रख दीजिए फिर देखिएगा कि वह दो सी तीन दिन तक एकदम खटा इसमेल उसमें नहीं आएगी और जब हम भिंडी काटते हैं तो उसका ग्लू हमारे जो चाकू में चिपक नहीं अगर आपको जल्दी हो रही है वैसे तो रात को अगर आप बादाम तीन चार गंटे भी हो देंगे तो उसका छिलका निकल जाता है पर आपको क्या है जल्दी आपको वह बादाम यूज करने हैं तो आपको क्या करना है 15-20 नेट आप उसे गरम पानी में भिगो कर र सेव अगर आपने आदा खा लिया या किसी बच्चे ने आदा खा लिया और आदा हमारा बच गया है तो वह क्या होता है जल्दी ही काला पढ़ना शुरू हो जाता है तो आपको क्या करना है छोड़ थोड़ा सा उसमें आप नम्मक इस तरह से लगा दीजे और आप फ्रिज जाओ खीर या डाल कुकर में डाल कर पका रहे हो तो आप एक चमज जो कुकिंग ओल होता है जो घर पर आप सब्जी वगरा में यूस करते हैं बस एक चमज डाल दीजी आप देखेंगे कि आपका कुकर भी खराब नहीं होगा जब सीटी आईगी और आपकी सब्जी या दा अलुगर में हमेशा ही रहते हैं या फिर आपके पास बनाना पूर को मैश ुससे चीईल कर लगा सकते हैं आते जलन भी जाक होगी और नहीं आएंगे अब हमारी आती है लास्ट आप क्या जब मिक्सर जाड चलाते हैं तो उसके जो काटे हैं वह बहुत ही ब्लेड हैं वह बहुत मोटे हो जाते हैं यालि वह पीशते ही नहीं है तो आपको क्या करना है उसमें आप 2-3-3-3 नमक की डाल दीजिए और उसी चला दीजिए उसके बाद आप देखींगे कि आपके जो मिक्सर के ब्लेड है वो अच्छे से शार्प हो गए हैं तो आपको ये मेरे टिप्स कैसे लगें आप मुझे कमेंट्स में जरूर बताइए इतने सारे मैंने आपको टिप्स दिये इसमें से सबसे ज़्यादा कौन सा टिप्स आप आपको बहुत अच्छा लगा है और आप जो ये जो वीडियो देख रहे हैं कौन सी सिटी से देख रहे हैं ये मुझे बताना ना भूल है और आप मुझे ऐसी ही नई-नई री वीडियो के लिए रेसीपी के लिए मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर भी पॉलो कर सकते हैं उस पिल्कुल फिरी है और नीचे बेल आइकन का बटन दबा हुआ है आप उसे दबा दीजिए जब भी मैं वीडियो डालूंगी उसका आपको नोटिफिकेशन लगए जाएगा जिससे कि आप सबसे पहले मेरी वीडियो देख सकते हैं तो फिर चलते हैं ऐसी ही नई रेस्ट वीडियो के लिए फिल मैं आपके सामने आजिर होंगी कुकिंग विद हीमा वीडियो देखने के लिए थैंक यू